राइचू डिस्टिक में मुख्तलिफ और्गनाईशन की जानेप से मैक्रो फैनांस संग के रीकवरी एजन्ट के जरीए खवातीन को परेशान किया जाने पर आने वाले 5 डिसंबर को बड़े पैमाने पर एतजाज और्गनाईज किया गया है करनाडगा के मुख्तलिफ डिस्टिक में खवातीन संग के दलदल में फसी हुई है और लगातार रीकवरी एजन्ट के जरीए किये जा रहा है हराश्मेंट से परेशान है मैक्रो फैनेंस बैंक के नाम पर चल रहे है संग के खिलाब एक महिना पहले गुलबरगा में हिस्टोरिकल एतजाज हुआ जिसके बाद पूरे करनाडगा में इनखलाब पैदा हुआ है और हर तरफ खवातिन अब घरों से निकल कर संग को पूरी तरहा से बंद करवाने की मांग कर रही है गुलबरगा के बाद सेडम शहपूर अलंद यादगीर के अलावा दिगर जगाहों पर एतजाज किये गया और अब राइचूर डिस्टिक में 5 दिसमबर को एतजाज और्गनाईस किया गया है राइचूर के अमबेटकर सरकल से डीसी आफिस तक एतजाजी रैली निकाली जाएगी जिसमें कसीर तेदाद में खवातिन शिरकत करने वाली है और गुलबरगा से संग के खिलाफ इस मुहिम को शुरू करने वाले महीला सुरक्षा समीती के जिम्मेदार भी इस एतजाज में शिरकत करेंगे रैचू टिष्टी के सोभी सोचल अक्टिविस्ट, पॉलिटिकल, नॉन पॉलिटिकल लीडर से गुजारी शेक हुए इस एतजाज में शामिल हो और अपने महले की परेशान खवातिन की ताखत बन कर संग को बन करवाने में उनका साथ दे याद रहे आने वाली 5 जिसंबर यानि जुमिराज सुबा साड़े 9 बजे अमबेटकर सरकल से इतजाज शुरू होगा ज्यादा जानकारी के लिए आप स्क्रीन पर दिये नंबर पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं